हेलो दोस्तों, YouNEXT में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC Ag-TA के बारे में। तो आप सबने देखा होगा कि आज शाम से ही एक नोटिस बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है बायोमेट्रिक इशू को लेकर के। आप सबने देखा होगा कि ये जो नोटिस है वो सारे ग्रुप में शेयर किया जा रहा है और सब कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं कि ये नोटिस आखिर क्यों, कैसे, कहाँ से आया और क्या है इसकी सच्चाई। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आप सब अभ्यर्थी काफ़ी परेशान हैं। मुझे लगातार आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, लगातार आप लोग मैसेज कर रहे हैं और आप लोग ये पूछ रहे हैं कि इस नोटिस के बारे में बताने के लिए इसकी क्या है सच्चाई और क्या है। तो आज हम लोग इसी सब के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक बात बता दूं, आप सब सेकंड लिस्ट वाले अभ्यर्थी जो भी जिनका डीवी आज ख़त्म हुआ है उन सब के लिए मैंने अपने कम्युनिटी वाले टैब में एक पोल कंडक्ट करवाया था। कल से ही वो चल रहा है, अभी तक वहाँ लगभग 400 अभ्यर्थियों ने अपना वोट किया है। तो आप सब जो भी बाकी रह गए हैं प्लीज़ वहाँ जाके अपना वोट कीजिए, जिससे कि आ, मुझे ये जान पता चल सके कि आप लोग कितने वहाँ पे डीवी में उपस्थित थे, कितने अभ्यर्थियों ने अपना डीवी कराया है, और मैं इसके लिए एक वीडियो बना के सबको ये जानकारी दे सकूँ। तो आप लोग प्लीज़ जाके अपना वोट वहाँ पे कर दीजिए। अगर 500 भी कैंडिडेट्स वहाँ वोट करते हैं तो एक जानकारी, एक आइडिया लगाया जा सकता है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरा कि आप लोग पहले वहाँ जाके अपना वोट ज़रूर कीजिए। तो चलिए आज के टॉपिक पे बात करते हैं। तो आप सबने देखा होगा कि ये इस तरह का एक नोटिस है। सबसे पहले तो आप इस नोटिस को देखिए, यहाँ पर क्या है कि इसका जो एड्रेस है और जो भी चीज़ें हैं उसको ब्लर कर दिया गया है। तो आप लोग में से बहुत सारे अभ्यर्थियों को ये डाउट्स है कि ये जो है ये वाला नोटिस ये आपका आ, फेक है। तो आपको बता दूं, देखिए ये नोटिस फेक नहीं है, ये है रियल। क्योंकि अगर ये फेक होता तो यहाँ ये ब्लर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जो भी अगर किसी के दिमाग में ये खुराफाती आ जाता है कि हाँ चलो हम इस तरह का कुछ करते हैं, तो ये यहाँ पर पूरी तरह से श्योर है कि ये फेक नहीं है। अब हम इसके बारे में बात कर ले और इसको डिटेल में अगर हम पढ़ते हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए, ये तो ऊपर वाले में दिया हुआ है कि जिसका भी 8 से 29 तक के बीच में डी डीवी कराया गया था तो उनके बारे में। अब आगे के इस लाइन को देखिए, यहाँ पे क्या दिया है, अभिलेख परीक्षण के समय किए गए आपके बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन अन्य प्रकार की विसंगति पाई गई है। उक्त विसंगति के संबंध में आप द्वारा अपना पक्ष रखे जाने हेतु आयोग द्वारा गठित समिति द्वारा दिनांक 5/3 को सुनवाई की जानी है। आयोग ने एक कमेटी का गठन किया जिसमें सुनवाई की जानी है। तो आपको यहाँ दो वर्ड पे ध्यान देने की जरूरत है। सबसे पहले तो आप ये देखिए, उक्त विसंगति के संबंध में आप द्वारा, और यहाँ पे उससे पहले वाले लाइन में दिया गया है कि अभिलेख परीक्षण के समय किए गए आपके बायोमेट्रिक। तो ये जो नोटिस है इसको पढ़ने के बाद यही लगता है कि ये किसी, ये जो है बाई पोस्ट भेजा गया है, जिनके भी बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम हुआ है उसको। तो इस तरह का नोटिस उन लोगों को या तो बाई पोस्ट भेजा गया हो या फिर उनको मेल किया गया हो। तो यहाँ तो ये नहीं लग रहा है कि उनको मेल किया गया हो, अगर मेल किया गया होता तो फिर यहाँ पे क्योंकि ईमेल आईडी सबने अपना अपना सही दिया नहीं है, तो मुझे लग रहा है कि ये जो है ना बाई पोस्ट भेजा गया है। तो आप सब अभ्यर्थियों से मेरा ये रिक्वेस्ट है, जिसके पास भी इस तरह का कोई नोटिस आया है आप लोग यहाँ कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि और भी अभ्यर्थियों का जो भी मन में असमंजस है, जो भी डाउट्स है, उसको ख़त्म हो सके। तो अगर आप लोगों के पास इस तरह का नोटिस आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग जो भी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट करके बताएं। और जो भी अभ्यर्थी ये सोच रहे हैं कि ये फेक है तो उनको ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि ये फेक है, ये है रियल। और जिनके भी बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम हुआ है वो लोग, आप लोग आज, आज तो यहाँ डीवी खत्म ही हुआ है, कल परसों एक दो दिन वेट कीजिए। अगर इस तरह का कुछ नोटिस आयोग ने जारी किया है और वो आ, सब कैंडिडेट्स को भेज रहा है आयोग वाला, तो वो आपके पास भी पहुँच जाएगा। क्योंकि आप सबको याद होगा स्टार्टिंग में ही जब शुरू वाला फर्स्ट लिस्ट वालों का डीवी कराया गया था, उस समय जब आप लोग लास्ट डे पे उनतीस तारीख को बायोमेट्रिक वाला जो इशू था वो कैंडिडेट्स वहाँ पहुँचे थे, तो आयोग ने उनको कहा था कि आप लोग इंतजार कीजिए, जल्द ही आप लोगों के लिए एक नोटिस जारी किया जाएगा। तो उन्होंने अपने ऑफिशियल साइट पे तो कोई नोटिस जारी नहीं किया, तो हो सकता है कि आयोग ने ये अब सबको बाई पोस्ट इस तरह से भेजा होगा। क्योंकि आप सबको ये भी पता होना चाहिए, जब आयोग ये बात कर सकती है कि अगर किसी के सर्टिफिकेट में प्रॉब्लम हो तो आयोग उनको ये सुविधा देती है कि आप बाई पोस्ट जो है अपना सर्टिफिकेट वगैरह भेज सकते हैं, तो फिर आयोग क्यों नहीं आपको इस तरह का कोई नोटिस बाई पोस्ट भेज सकती है या फिर आपको मेल कर सकती है। तो फिर ये जो है नोटिस इस तरह का आ सकता है। तो इसीलिए आप लोग जिसके भी बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम हुआ है, जिसका भी बायोमेट्रिक वाला इशू है, आप लोग एक से दो दिन का वेट कीजिए, या तो आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट पे कुछ नोटिस जारी कर दिया जाए या फिर आपके घर भी इस तरह का नोटिस पहुंच जाए। क्योंकि आप यहाँ पे जब गौर से देखेंगे तो आप ये देख लीजिए, ये जो ब्लर किया गया है यहाँ पर दिया हुआ है जिला सुल्तानपुर, आप ये देख रहे हैं जिला सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश। तो ये जो है यहाँ इस सुल्तानपुर के किसी अभ्यर्थी के पास इस तरह का नोटिस गया होगा तो ये आपको भी मिल जाएगा। और आपको एक और बात बता दें कि जो भी अभ्यर्थी जिनके बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम हुआ है, अगर उनके पास इस तरह का नोटिस नहीं मिलता है तो आप लोग अपना माइंड सेट करके रखिए। आप सब अभ्यर्थी जिनके भी बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम है वो सब पाँच मार्च को आप लोग आयोग पहुंच जाइए, क्योंकि यहाँ पे जो टाइम दिया हुआ है पाँच तीन दो हज़ार इक्कीस को पूर्वाह्न दस बजे पिकअप भवन तृतीय तल जो भी इनका एड्रेस है वो दिया हुआ है, उनको बुलाया गया है। तो आप लोग वहाँ पहुँच जाइए, क्योंकि ये आपके जॉब और आपके करियर का सवाल है, तो यहाँ पे रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। हो सकता है कि आपका एड्रेस गलत हो, इस वजह से आपके एड्रेस पे नहीं आया है। हो सकता है कि आपका, आपने ईमेल आईडी भी अपना सही नहीं दिया हो या फिर जो भी हो, तो आप लोग थोड़ा भी रिस्क नहीं लीजिए। जिनके भी बायोमेट्रिक में कुछ इस तरह का प्रॉब्लम था, जो भी रहा हो, वो लोग 10 बजे आयोग आप लोग पहुँच जाने का वहाँ कष्ट कीजिए ताकि आप लोग अपने आप को श्योर कर सके। तो इस नोटिस से रिलेटेड जो भी डाउट्स थे आपके मन में, मुझे लगता है वो क्लियर हो गया होगा। और जिनके पास भी इस तरह का नोटिस आ रहा है, प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि आपसे मेरा रिक्वेस्ट है ताकि बाकी लोगों का जो भी डाउट्स है वो दूर हो सके। मैंने इससे रिलेटेड बहुत लोगों से बात करने की कोशिश की है, तो सबने यही कहा है कि इस तरह का तो कुछ उनके पास अभी नहीं गया है जिनके भी बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम हुआ है। और मैं बाकी ऐसे भी बहुत सारे सोर्सेज से जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश कर रही हूँ। जहाँ तक मुझे इससे रिलेटेड जो जानकारी मिली है वह यही है कि इस तरह का प्रॉब्लम जो भी हुआ है उनको हो सकता है बाई पोस्ट इस तरह का कोई नोटिस गया है। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि अब कुछ चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको लगा, लग रहा है कि वीडियो यूजफुल है आपके लिए, तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह का जो भी आपके मन में डाउट्स हो, जो भी कुछ हो, वो जैसे ही आपका कमेंट आता है मैं उसको दूर करने की कोशिश करती हूँ। और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के किसी नए अपडेट के साथ, किसी नए न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.